Hello guys, welcome back to our new video. And आज की ये वीडियो होने वाली है baby parrot best hand feeding formula. So guys, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप अपने Baby Parrots को कौन सा हैंड फीडिंग खिलाए जो कि आपका बर्ड्स कभी भी बीमार नहीं पड़ेगा ये सब खिलाने से। क्योंकि बहुत सारे जो न्यू न्यू Parrots ओनर बनने वाले हैं इस ईयर, तो क्या होगा अगले ईयर सॉरी, तो जैसे कि बनने वाले तो वो बहुत सारी गलतियाँ ऐसे कर जाते हैं जो कि उनके बर्ड्स के लिए सही नहीं होता एंड उसके बर्ड्स की जान चली जाती है। सो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को एकदम सही सही हैंड फीडिंग फार्मूला बताऊंगा। कुछ हैंड फीडिंग फार्मूला जो है मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि आप लोग ये खिलाएं ताकि आपका बर्ड एकदम हेल्दी रहे। सो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। सो आप लोग एंड तक वीडियो पे बने रहे एंड आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आती हो दोस्तों तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आगे मैं इसे इंटरेस्टिंग वीडियो एंड इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज़ लाते रहो एंड आप लोग वॉच कर सको। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड वीडियो के लास्ट में कमेंट भी करते हैं कि वीडियो आप लोगों को कैसी लगे। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखिए, जब क्या होता है कि अब इस ईयर जैसे कि दिसंबर से Baby Parrot मिलना स्टार्ट हो जाता है तो बहुत सारे Parrots ओनर क्या करते हैं, जो न्यू न्यू Parrots ओनर एकदम न्यू न्यू जो इस ईयर बनने वाले हैं, जो कि उनके कोई भी एक्सपीरियंस उन्हें नहीं होता है एंड वो ले तो आते हैं बट उनको अच्छे से नहीं रख पाते एंड उस उनकी जो Parrots की है जान चली जाती है। फिर वापस से वो दूसरा Parrot लाते हैं, फिर वही गलती करते हैं एंड उनकी फिर से जान चली जाती है। तो इसे करते रहते हैं। तो आप लोगों को मैं बताऊँगा कि आप लोगों को कौन सा हैंड फीडिंग नहीं खिलाना है एंड कौन सा हैंड फीडिंग खिलाना है। तो देखिए हैंड फीडिंग जो है आप लोगों को मैं पहले बता देता कि कौन सा आप लोगों को नहीं खिलाना है। सो गाइस देखिए, सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा ऑनर्स जो Parrots ओनर है वो गलती करते हैं सेरेलैक्स खिला के। सो गाइस देखिए, सेरेलैक्स कभी भी Parrots के लिए हेल्दी नहीं होता है क्योंकि सेरेलैक्स में शुगर और मिल्क पाउडर और ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जो Parrots के लिए हार्म करती है। जो उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो उसको जाके उनमें जाके वो काम नहीं करता एंड वो जाके बाद में वो खाना जो है वो खिलाते हैं आप लोग पचा नहीं सकते एंड वो जाके बाद में आ, उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है एंड वो बाद में मर जाते हैं। सो आप लोगों को सेरेलैक्स बिल्कुल भी नहीं खिलाए। एंड जो दूसरा है वो हो गया चना दाल। तो देखिए गाइस, बहुत सारे आदमी क्या करते हैं कि चना दाल उन्हें बहुत सस्ता में मिलता है तो वो चना दाल उठा के ले आते हैं। तो चना दाल खिलाने से उनके बाद में क्या होता है कि चना दाल से Parrots के पेट में जो है वो गैस होता है, तो इससे आपके बर्ड्स की जान जा सकती है। सो गाइस प्लीज़ आप लोग चना दाल भी ना खिलाएं। तो आप लोगों को मैंने बता दिया और ऐसे मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को अच्छे से बताऊंगा कि आप लोगों को क्या क्या नहीं खिलाना है। फिलहाल तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि आप लोगों को क्या क्या खिलाना है। सो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ बेस्ट हैंड फीडिंग फार्मूला कौन कौन से होते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा ए नाइनटीन। तो देखिए ए नाइनटीन जो होता है वो उसमें बहुत ऑल टोटल जो न्यूट्रिशन है वो सब के सब उसमें मौजूद होते हैं जो कि Parrots को चाहिए। तो वो थोड़ा सा कॉस्टली होता है बट आप लोग यदि ए नाइनटीन नहीं खिला सकते हो तो आप लोग ये खिला सकते हो पेट्स लाइफ का हैंड फीडिंग फार्मूला। तो पेट्स लाइफ का हैंड फीडिंग फार्मूला आप लोगों को सस्ते में मिल जाएगा एंड आप लोगों के लोकल पेट शॉप ऑनलाइन आप लोगों को मिल सकता है, तो आप लोग ये खिला सकते हो। एंड वो भी आप लोग यदि अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो आप लोग चना, काला चना जो होता है, काला चना आप लोग खिला सकते हो। तो काला चना आपके बर्ड्स को कोई भी हार्म नहीं करता है, क्योंकि काला चना में न्यूट्रिशन उतने सारे तो नहीं होते, बट हाँ उनके लिए अच्छा रहता है। चना दाल से बेटर काला चना होता है। तो काला चना आप लोगों को बॉईल कर आती बॉईल करके भी आप लोग खिला सकते हो एंड रात भर भिगो के उसे सॉफ्ट करके दो टुकड़ा करके एंड आप लोगों को खिलाना है। स्किन उसको उतार देना है, क्योंकि स्किन सहित आप लोग खिलाओगे तो वो डाइजेस्ट नहीं करने सकेंगे एंड उनकी डेथ हो जाएगी। सो, और आप लोग ये सब आप लोग खिला सकते हो। एंड आप लोगों को मैंने तीन चीज़ जो बताया, आप लोग ये चीज़ आप लोग ट्राई करके देख सकते हो। ए नाइनटीन से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा एंड आप लोगों को जो हैंड फीडिंग फार्मूला जैसे मैंने बताया पेट्स लाइफ का, तो उससे भी आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा एंड आप लोग काला चना से भी बेटर रिजल्ट मिलेगा। सो गाइज आई होप से ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। So take care guys and bye bye.